नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Khabar HP और आइए वक्त हो गया हिमाचल प्रदेश के ताजा और बड़ी खबरों को जानने का। बताएंगे सभी खबरें एक एक करके एवं विस्तार से। उससे पहले आप हिमाचल प्रदेश के किस जिले से न्यूज को देख रहे हैं कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। साथ ही सभी खबरों से अपडेट रहने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं आज की पहली बड़ी खबरें।
हिमाचल में 230 शारीरिक शिक्षकों की बैच वाइज भर्ती काउंसलिंग का शेड्यूल जारी। जी हां, लंबे समय से शारीरिक शिक्षक भर्ती का इंतजार कर रहे प्रशिक्षित युवाओं के लिए राहत भरी खबर है। वहीं हिमाचल प्रदेश के शारीरिक स्कूलों में नियुक्ति के लिए 230 शारीरिक शिक्षकों की बैच वाइज भर्ती 4 अप्रैल से शुरू होगी। वहीं अभ्यर्थी किसी भी जिले की काउंसलिंग में शामिल हो सकेंगे। वहीं गृह जिले के ही काउंसलिंग में शामिल होने की कोई शर्त नहीं लगाई गई है। वहीं प्रारंभिक शिक्षा निदेशालय ने जिलावार काउंसलिंग का शेड्यूल जारी कर दिया है। वहीं चंबा, लाहौल स्पीति और किन्नौर जिले की काउंसलिंग तिथियां कुछ दिन बाद जारी होंगी। वहीं सुबह में दो मई तक काउंसलिंग चलेगी। हर जिले को काउंसलिंग के लिए दो से तीन दिन दिए गए हैं। वहीं चयनित होने वाले अभ्यर्थियों को सरकार की मंजूरी के बाद ही नियुक्ति पत्र देने को कहा गया है। हिमाचल की महिलाओं के लिए खुशखबरी, मंत्री चौहान बोले एक अप्रैल से पंद्रह सौ रुपये मासिक पेंशन मिलेगी। जय सुंदर नगर में पाँच दिवसीय राज्यस्तरीय सुकेत देवता मेला गुरुवार को देव पूजन के उपरांत समाप्त हो गया। वहीं समापन अवसर पर उद्योग, संसदीय मामले व आयुष मंत्री हर्षवर्धन चौहान मुख्य अतिथि के तौर पर शामिल हुए। इस मौके पर उन्होंने कहा कि प्रदेश के एक लाख सैंतीस हजार सरकारी कर्मचारियों को सरकार ने ओल्ड पेंशन स्कीम दे दी है। वहीं अब पहली अप्रैल से दो लाख इकतीस हजार महिलाओं को पंद्रह सौ रुपये मासिक पेंशन मिलनी शुरू हो जाएगी। इस पर सरकार के चार सौ सोलह करोड़ रुपये खर्च होंगे। उन्होंने कहा कि सरकार सभी वादों को पूरा करेगी। फिलहाल बंद नहीं होंगे कम एनरोलमेंट वाले दो सौ बहत्तर स्कूल, पंद्रह अप्रैल के बाद फैसला लेगी सरकार। जो कम एडमिशन वाले सरकारी स्कूलों को डी नोटिफिकेशन फिलहाल शुरू गई है। वही राज्य सरकार की तरफ से शिक्षा विभाग को कहा गया है कि इस फाइल पर अब पंद्रह अप्रैल के बाद फैसला लिया जाएगा। वही पहले निर्देश थे कि इकतीस मार्च के बाद इन स्कूलों को बंद कर दिया जाएगा, लेकिन अब रणनीति में बदलाव हुआ है। वही गौरतलब है कि पूर्व जयराम सरकार के समय अपग्रेड हुए स्कूलों में से ऐसे स्कूलों को सरकार बंद करने जा रही थी जहाँ एडमिशन नहीं हुई है। इसके लिए कैबिनेट ने अट्ठाईस फरवरी दो हज़ार तेईस की एडमिशन के आधार पर फैसला लिया था। शिक्षा विभाग ने मेधा प्रोत्साहन योजना को मांगे आवेदन, पात्र अभ्यर्थी 25 अप्रैल तक करें आवेदन। जे उच्च शिक्षा विभाग ने हिमाचल प्रदेश सरकार की मेधा प्रोत्साहन योजना सत्र दो हज़ार बाईस तेईस के लिए आवेदन मांगे हैं। वहीं मेधा प्रोत्साहन योजना के अंतर्गत मेधावी विद्यार्थियों से राज्य एवं राज्य से बाहर के संस्थानों से जो C A C L A T, N E T, I I T, J E E, A I I M S, A F M C, N D A एवं U P S C, S S C, banking and insurance, railway और इनके समकक्ष ऑनलाइन या ऑफलाइन कोचिंग कक्षाओं में भाग लेने हेतु स्वतंत्र हैं। चाहे कोचिंग संस्थान पहले से ही पैनल में हो या न हो, लेकिन उस कोचिंग संस्थान द्वारा मेधा प्रोत्साहन योजना की जारी अधिसूचना के नियमानुसार उच्चतर शिक्षा विभाग को एक लाख रुपए की बैंक गारंटी जमा की हो, वही संस्थान इस योजना के अंतर्गत चयनित छात्र छात्राओं को कोचिंग प्रदान करने हेतु पात्र होगा। आज निकलेगा नॉन बोर्ड कक्षाओं का वार्षिक परीक्षा परिणाम, पहली अप्रैल से शुरू होंगे दाखिले। जय प्रदेश के सरकारी स्कूलों में गैर बोर्ड कक्षाओं का वार्षिक परीक्षा परिणाम इकतीस मार्च को घोषित किया जाएगा। वहीं स्कूलों में फाइनल परीक्षा पूरी हो चुकी है और ऐसे में शुक्रवार को स्कूलों में फाइनल रिजल्ट भी घोषित किया जाएगा। वहीं पहली अप्रैल से शैक्षणिक सत्र दो हज़ार बाईस तेईस के लिए दाखिले की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी।
दो सौ कनिष्ठ अभियंताओं की भर्ती पर फैसला जल्द, बारह को बिजली बोर्ड प्रबंधन की सर्विस कमेटी बैठक तय। जब बिजली बोर्ड सर्विस कमेटी की बैठक 12 अप्रैल को होगी। बैठक में कर्मचारियों से जुड़े मसलों पर विचार किया जाएगा और सर्विस कमेटी की राय मिलने के बाद इन सभी मामलों का निपटारा हो जाएगा। जो मामले लंबित हैं उनमें फील्ड में कर्मचारियों की भर्ती सबसे बड़ा मुद्दा है। वहीं 200 कनिष्ठ अभियंताओं की भर्ती पर भी सर्विस कमेटी में फैसला आने की उम्मीद है। इसके अलावा मोबाइल भत्ता, टीमेट से एएलएम और हेल्पर पदोन्नति और कनिष्ठ अभियंताओं के पद भरने पर फैसला हो सकता है। अमृतपाल को पकड़ने के लिए जालंधर और कपूरथला में हाई अलर्ट एक्शन में पंजाब पुलिस। जी हां, पंजाब सरकार ने भगोड़े अमृतपाल को पकड़ने के लिए कसरत तेज कर दी है। इसी कड़ी में कपूरथला और जालंधर में हाई अलर्ट कर दिया गया है। वहीं सरकार ने दावा किया है कि पुलिस अमृतपाल को पकड़ने के नजदीक है। वहीं प्रदेश सरकार ने यह दावा वारिस पंजाब दे की खालिस्तान समर्थक अमृतपाल बंदी प्रत्यक्षीकरण याचिका पर सुनवाई के दौरान किया। वहीं उल्लेखनीय है कि पंजाब पुलिस ने 18 मार्च को अमृतपाल व उसके समर्थकों के खिलाफ अभियान शुरू किया था, लेकिन पुलिस के अनुसार अमृतपाल भाग निकलने में कामयाब रहा। वहीं ऑपरेशन के दौरान पुलिस ने 350 से ज्यादा लोगों को हिरासत में लिया था, जिनमें से एक को छोड़ दिया गया है। मुख्यमंत्री सुक्खू के गृह जिले में निर्माणाधीन पुल हुआ ध्वस्त। जय मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू के गृह जिले हमीरपुर में बुधवार देर रात एक निर्माणाधीन पुल के स्लैब के टूटकर दो हिस्से हो गए। वहीं गनीमत रही कि जब पुल टूटा उस वक्त मौके पर कोई मजदूर नहीं था, अन्यथा बड़ा हादसा हो सकता था। वहीं पुल के निर्माण कार्य का टेंडर लोक निर्माण विभाग ने एक भाजपा नेता को आवंटित किया है, लेकिन मुख्यमंत्री के गृह जिले में टूटे इस पुल ने लोक निर्माण विभाग की कार्यप्रणाली को कटघरे में खड़ा कर दिया है। व्यापार में सुगमता के लिए प्रदेश में स्थापित होगा निवेश ब्यूरो। जी हिमाचल सरकार निवेशकों के लिए एकल छत सुविधा तंत्र के माध्यम से प्रदेश में निवेश ब्यूरो की स्थापना कर रही है। यह बात मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू ने निवेश ब्यूरो को लेकर बैठक की अध्यक्षता करते हुए कही। कहा कि निवेश ब्यूरो पुरानी एकल खिड़की प्रणाली के स्थान पर कार्य करेगा। इसे निवेश प्रस्तावों को स्वीकृतियां देने की शक्ति होगी। इस राज्य में शिक्षकों के बारह हजार पद खाली, अब इन स्कूलों को खोलने की तैयारी में सरकार। जी हिमाचल प्रदेश में शिक्षकों के बारह हजार पद खाली हैं। राज्य में लगभग तीन हजार स्कूलों में प्रति विद्यालयों में एक शिक्षक की ही तैनाती है, जबकि 455 स्कूल प्रतिनियुक्ति आधार पर चल रहे हैं। वहीं अब राज्य सरकार बंद किए गए स्कूलों को फिर से खोल सकती है। हिमाचल प्रदेश का बजट हुआ पास, साढ़े दस घंटे की चर्चा के बाद लगभग तीन हजार चौंसठ करोड़ रुपए की हुई बढ़ोतरी। जी हिमाचल प्रदेश विधानसभा में वित्त वर्ष दो हज़ार तेईस चौबीस के लिए छप्पन हजार छह सौ तिरासी दस करोड़ उनहत्तर लाख रुपए का बजट पास किया गया। वहीं मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू ने सत्रह मार्च को सदन में तिरपन हजार छह सौ तेरह करोड़ रुपए का बजट पेश किया था। बता दें कि मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू के बजट पेश किए जाने के बाद बीस मार्च से तेईस मार्च तक बजट अनुदान पर दस घंटे बत्तीस मिनट तक चर्चा हुई। इस चर्चा में सत्ता पक्ष और विपक्ष के कुल बावन सदस्य ने सदन में अपनी बात रखी। वहीं बजट के अनुदान मांगों पर चर्चा के बाद इसमें तीन हजार चौंसठ करोड़ रुपये की बढ़ोतरी की गई है।
हिमाचल में लगातार बढ़ रहा कोरोना का ग्राफ, पिछले 24 घंटे में 255 नए मामले। जी himachal pradesh में कोरोना के मामलों में लगातार इजाफा देखने के लिए मिल रहा है। वहीं प्रदेश में बीते 24 घंटे के अंदर कोरोना के 255 नए मामले रिपोर्ट किए गए हैं। प्रदेश में कोरोना के सक्रिय मामलों की संख्या 755 पर जा पहुंची है। वहीं कोरोना की वजह से एक व्यक्ति को अपनी जान भी गंवानी पड़ी। वहीं कांगड़ा के पैंसठ वर्षीय एक बुजुर्ग की कोरोना की वजह से जान चली गई। हालांकि वह शख्स अन्य बीमारियों का भी शिकार था। कोरोना के बढ़ते मामलों ने प्रदेश सरकार की चिंताएं बढ़ा दी है। वहीं सरकार लगातार लोगों से कोरोना को लेकर सावधानी बरतने की अपील कर रही है। 18 से 20 अप्रैल के बीच शिमला आ सकती राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू। जी राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू 18 से 20 अप्रैल के बीच शिमला आ सकती है। इसके साथ ही राज्य सरकार और प्रशासन उनका स्वागत करने की तैयारी में जुट जाएंगी। वहीं शिमला में वह छछरा बड़ा स्थित अपने ग्रीष्मकालीन निवास रिट्रीट में ठहरेंगी। वहीं राष्ट्रपति का दौरा तय होते ही लोक निर्माण विभाग एकाएक हरकत में आ गया है। आगामी दिनों में शहर के उस ओर की सड़कें दुरुस्त होनी शुरू हो जाएगी। इसके अलावा जिला प्रशासन भी आगामी दिनों में सफाई व्यवस्था में जुट जाएगा। सुंदरनगर में दसवीं की छात्रा से बलात्कार दुष्कर्म के बाद प्रेग्नेंट हुई युवती, आरोपी गिरफ्तार। जे सुंदरनगर क्षेत्र में प्रवासी युवती के साथ युवक द्वारा दुष्कर्म करने का मामला सामने आया है। युवक के इस कृत्य के कारण दसवीं कक्षा में पढ़ने वाली युवती गर्भवती हो गई है। मामले में पुलिस द्वारा आरोपी को गिरफ्तार कर आगामी जांच शुरू कर दी है। वहीं जानकारी के अनुसार आपको बता दें कि पुलिस थाना सुंदरनगर के तहत शहर में रहने वाली प्रवासी युवती के साथ एक अन्य प्रवासी युवक ने दुराचार किया गया। इसके कारण युवती गर्भवती हो गई है। चलिए वो चलते हैं आज का आखिरी खबर। त्रिपुरा विधानसभा में पौरने देखते नजर आए भाजपा विधायक। जी अगरतला त्रिपुरा में भारतीय जनता पार्टी के एक विधायक विवादों में घिर गए हैं। भाजपा विधायक जदब लाल नाथ को विधानसभा भवन के अंदर सत्र के दौरान कथित तौर पर यौन सामग्री देखते हुए नजर आए। वहीं त्रिपुरा विधानसभा भवन के सूत्रों ने बताया कि यह घटना विधानसभा सत्र के दूसरे दिन सोमवार को हुई। वहीं बहरहाल विधानसभा क्षेत्र के दौरान बीजेपी विधायक का यौन कंटेंट देखने का वीडियो अब बुधवार देर रात से सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। दोस्तों आज की जानकारी का सिलसिला यहीं समाप्त होता है। अगर जानकारी पसंद आई तो वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।